हे गाइस, मेरा नाम है syed सोबान और आप देख रहे हैं JagranJosh डॉट कॉम। और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस, क्या क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं, उनके सही जवाब क्या होंगे, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ-साथ इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
हाल ही में किस संघ ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को अध्यक्ष पद से निलंबित कर दिया है? सही जवाब है ऑप्शन ए, अंतर्राष्ट्रीय जूडो महासंघ। तो रूस और यूक्रेन के बीच इस वक्त भयंकर युद्ध चल रहा है। यूक्रेन पर रूस के आक्रमण के बाद रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को अंतर्राष्ट्रीय जूडो महासंघ के मानद अध्यक्ष के पद से निलंबित कर दिया गया है। खेल के अंतर्राष्ट्रीय निकाय ने ये जानकारी दी है। ब्लैक बेल्ट धारक पुतिन आठवें डैन से सम्मानित होने वाले पहले रूसी बने थे, जो खेल के सर्वोच्च सम्मानों में से एक है। लेकिन आईजेएफ ने अब रूस के हमले के बाद पुतिन की भूमिका को निलंबित कर दिया है। अगला सवाल, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने एलआईसी के आईपीओ यानी कि इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग में निम्न में से कितने प्रतिशत विदेशी निवेश को मंजूरी दे दी है? सही जवाब है बीस प्रतिशत। तो आईपीओ जो है अभी हाल ही में आने वाला है, उसकी तैयारी में जुटी एलआईसी में स्वचालित मार्ग से बीस प्रतिशत तक प्रत्यक्ष विदेश निवेश एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की अनुमति मिल गई है। सरकार के इस कदम से देश की सबसे बड़ी बीमा कंपनी के विनिवेश में आसानी होगी। इस संबंध में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में यह फैसला किया गया। सरकार ने एलआईसी के शेयर्स को आईपीओ के जरिए शेयर बाजार में सूचीबद्ध करने की मंजूरी दे दी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इन्फॉर्मेशन।
हमारी वेबसाइट Jagran Josh डॉट कॉम पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है W W W dot Jagran Josh dot com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। ड्रॉप डाउन में आपको मंथ वाइज Current Affairs मिल जाएंगे, जहां आप मंथ के हिसाब से Current Affairs पढ़ सकते हैं। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं, जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। भारत में विश्व बैंक के किस प्रमुख को वैश्विक ऋणदाता संस्था की एक प्रमुख एजेंसी का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? सही जवाब है जुनैद कमाल अहमद। तो भारत में विश्व बैंक के प्रमुख जुनैद कमाल अहमद को वैश्विक ऋणदाता संस्था की एक प्रमुख एजेंसी का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है।
अहमद उपाध्यक्ष के रूप में बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी की कमान संभालेंगे। वो विश्व बैंक के इतिहास में इतना ऊंचा पद हासिल करने वाले दूसरे बांग्लादेशी नागरिक हैं। उनसे पहले फैज चौधरी विश्व बैंक प्रशासन में उपाध्यक्ष के पद पर काबिज होने वाले पहले बांग्लादेशी नागरिक बने थे। अगला सवाल, मैक्सिको ओपन को जीतकर स्पेन के निम्न में से किस टेनिस खिलाड़ी ने अपने करियर का इक्यानवां खिताब जीत लिया है? तो सही जवाब है ऑप्शन डी, राफेल नडाल। तो आपको बता दें कि मैक्सिको ओपन को जीतकर स्पेन के टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल ने अपना नाइन्टी फर्स्ट जो है खिताब अपने नाम किया है। तो आपको बता दें कि नडाल ने अपना इक्यानवा एटीपी खिताब जीता है। ये उनका वर्ष 2022 में तीसरा खिताब है। उन्होंने इस साल ऑस्ट्रेलिया ओपन का खिताब भी जीता था। नडाल का एकापुल्को में ये कुल चौथा खिताब है। उन्होंने इससे पहले 2005, 2013 और 2020 में यहाँ खिताब जीता था। अगले सवाल पर बढ़ते हैं। तो सवाल है कि केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने मनरेगा के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? सही जवाब है ऑप्शन ए, लोकपाल ऐप। तो केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री हैं गिरिराज सिंह, उन्होंने मनरेगा के लिए लोकपाल ऐप को लॉन्च किया है। ये ऐप ई गवर्नेंस की ओर एक कदम है और ये जवाबदेही और पारदर्शिता में मदद करेगा। ये ऐप लोकपाल को पारदर्शी और जवाबदेह तरीके से अपने कर्तव्यों का पालन करने में मदद करेगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। ओडिशा के किस पूर्व मुख्यमंत्री का तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए, हेमानंद बिस्वाल। तो ओडिशा के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के प्रमुख आदिवासी नेता हेमानंद बिस्वाल का 25 फरवरी 2022 को निधन हो गया। तिरासी साल की उम्र उम्र थी। हेमानंद बिस्वाल को ओडिशा में दलितों एवं आदिवासियों का बड़ा नेता माना जाता रहा है। उन्होंने अपने पूरे राजनीतिक करियर में इन समुदाय के लिए खासतौर पर काम किया। हेमानंद बिस्वाल ओडिशा के पहले आदिवासी मुख्यमंत्री बने थे। हेमानंद बिस्वाल सुंदरगढ़ जिले की लाइकेरा सीट का प्रतिनिधित्व करते हैं। उन्होंने पहला चुनाव साल 1974 में कांग्रेस के टिकट पर लड़ा था। अब वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था, वर्ल्ड टीबी डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? सही जवाब है 24 मार्च। तो 24 मार्च को वर्ल्ड टीबी डे मनाया जाता है। इस दिवस का आयोजन मुख्य उद्देश्य से आम लोगों को इस बीमारी के विषय में जागरूक करना और क्षय रोग की रोकथाम के लिए कदम उठाना है। वर्ष 2022 के लिए विश्व क्षय रोग दिवस की theme invest to end TB saves lives है। तो एक सवाल यहाँ पर, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में हमें लिख के बताना है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस नेशनल साइंस डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो आपके ऑप्शंस हैं 10 मार्च, 12 मई, 28 फरवरी या फिर 30 जुलाई। अपने जवाब आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ भी। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।